Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी जुड़े हुए अभ्यर्थियों का स्वागत है। तो आइए आज की स्पेशल क्लास स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो, जो क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां हमारा लास्ट क्वेश्चन था पिछली क्लास का, जिसमें पूछा गया था कि इकाई क्रमचय जो होता है, इकाई क्रमचय किस प्रकार का होता है, समूह होता है। तो आंसर था इसका कि इकाई क्रमचय जो समूह होता है वह सम क्रमचय समूह हुआ करता है। इसको मेमोराइज करना है इसी फॉर्म में, इसके बारे में डिटेल जानकारी अभी उपलब्ध नहीं हो पाई है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर जो है, अब जो है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, ट्वेंटी एट से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, ठीक है, क्या कह रहा है देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, दस पुरुषों और सात महिलाओं वाली एक समिति जिसके छह सदस्य हों, ठीक है, तो यहाँ पर कितने मैन हैं, यहाँ पर दस मैन हैं और सात वुमेन हैं, और इन दोनों से सिलेक्ट करके हमें कितने लोगों की समिति बनानी है, सिक्स लोगों की गठन करना है कि एक समिति में कम से कम तीन पुरुष, तो ओके, तो एटलीस्ट तीन मैन होने चाहिए और <clears throat> कम, कम से कम तीन पुरुष और दो महिलाएं। तो कैसा है, कम से कम तीन पुरुष हैं, एटलीस्ट तीन पुरुष एंड एटलीस्ट दो महिलाएं, दो वुमेन होनी चाहिए। ऐसी समिति का गठन किस प्रकार से किया जा सकता है यदि दो विशेष महिलाएं एक समिति का सदस्य होने से इनकार करती हैं। इसमें एक कंडीशन और भी दी गई है कि दो विशेष महिलाएं जो हैं एक ही समिति का सदस्य होने से इनकार भी कर देती हैं। ठीक, अब देखिए सबसे पहले हम कुल निकाल लेते हैं। ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए हमें कुल निकालना पड़ेगा। इसके ऑप्शंस भी दिए हुए हैं, तो ऑप्शन भी मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको। तो बिना इसमें तो कोई ट्रिक लगने वाला सवाल ही नहीं है, बिना हल करे इनके लिए कोई मेरे ख्याल से विशेष कोई ट्रिक होती नहीं है, तो इसको हमको हल करना ही पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले मुझे लगता है कि यहाँ पर हमें कुल समिति निकालनी पड़ेगी बिना किसी प्रतिबंध वाली, कुल समिति निकालनी पड़ेगी बिना किसी प्रतिबंध वाली। तो देखिए दस मैन हैं और सात वुमेन हैं, तो और हमें कितना है, कम से कम तीन मैन चाहिए हैं। तो देखिए एक तो तरीका ये है कि दस में से तीन पुरुष ले लीजिए। अब तीन पुरुष हो गए हैं तो छः के लिए हमको सात में से तीन महिला लेनी पड़ेंगी, तो सेवन सी थ्री ये होगा। और क्या हो सकता है यदि ये हो गया, या दूसरा ये हो सकता है कि टेन सी फोर, ओके, पुरुष बढ़ा दिए हमने और एटलीस्ट टू वुमेन हैं तो सेवन सी टू, ठीक है ना, सेवन सी टू अभी भी छः सदस्य हो गए हैं। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं टेन सी थ्री को। टेन सी थ्री मतलब ten into nine into एट और three into two into one और इंटू में सेवन सी थ्री मतलब seven into six into five और three two into one plus ten C four. चलिए इसको काट कूट दीजिए, दो से यहाँ जाएगा ये चार बार, तीन से जाएगा ये तीन बार, तीन से तीन भी कैंसिल हो गया, दो से यहाँ पे तीन बार छः जाएगा और सब कुछ कैंसिल हो गया। तो चलिए ऊपर क्या बच गया है, ऊपर है ten into four into seven into three into five, एक चीज़ तो ये है। और टेन सी फोर मतलब दस से चार कदम पीछे, दस नौ आठ सात और नीचे चार तीन दो एक, और यहाँ पे कितना हो जाएगा सात गुणे छः और यहाँ पर हो जाएगा दो गुणे एक। चलिए तो चार गुणे दो, आठ से आठ कैंसिल कर दीजिए, दो से तीन बार छः कैंसिल हो जाएगा, तीन से तीन कैंसिल हो गया। अब थोड़ी सी यहाँ पे मेहनत आपको करनी पड़ेगी, तो चलिए सॉल्व कर देते हैं। कैसे सॉल्व किया जाए, चार गुणे तीन बारह, बारह पंचे साठ, तो दस गुणे साठ, चार गुणे तीन बारह, बारह पंचे साठ हो गया और ये सात हो गया, तो छः सात बयालीस, तो ये कितना हो गया भैया, ये हो गया बयालीस सौ। और ये कितना अपने पास आएगा, दस गुणे नौ गुणे सात गुणे सात, तो नब्बे गुणे सात, दस गुणे नौ नब्बे, नब्बे गुणे सात गुणे सात मतलब कितना हुआ उनचास, ठीक है ना। तो बयालीस सौ प्लस नौ का मल्टीप्लाई जीरो लगा दीजिए, नौ नौ इक्यासी की एक हासिल आई आठ, नौ चौके छत्तीस और छत्तीस और आठ, छः आठ चौदह यानी चवालीस, तो चवालीस सौ दस और छियासी सौ, ये बयालीस सौ दस, तो कितना हो गया चार और दो छः, मतलब छियासी सौ दस कुल बने हैं। ऑप्शन में भी छियासी सौ दस है, मगर याद रहे ये ऑप्शन गलत है। अभी मत सेलेक्ट करिएगा क्योंकि ये कुल है, क्योंकि देखिए इसमें क्या है कि उन महिलाओं को हटाना है हमको, दो विशेष महिलाएँ एक ही समिति का सदस्य होने से इनकार कर देती हैं। हम्म, तो दो विशेष महिलाएँ जो हैं उस समिति का सदस्य होने से इनकार कर देती हैं। अब हमको वो समितियां लेना है कि जिसमें वो दो विशेष महिलाएँ ना हों, ठीक। हम्म <clears throat> तो हम क्या करते हैं, अब हम वो महिलाएँ लेते हैं जिसमें दो, वो दो महिलाएँ हों, फिर उसको हम इन कुल समितियों से निकालेंगे। तो हम वो केस निकालते हैं कि जिसमें वो दो पर्टिकुलर महिलाएँ हमेशा हों। अब ये सोचिए कि वो दो केस कैसे निकाले जा सकते हैं कि जिसमें वो दो पर्टिकुलर महिलाएँ हों, ठीक है, सोचिए तो कैसे निकालेंगे। देखिए उन दो पर्टिकुलर महिलाओं वाले केस कि भाई अब देखिए जहां पुरुष की बात है तो क्योंकि दो महिलाएँ साथ में रहें, उस केस को हमको निकालना है कि दो पर्टिकुलर महिलाएँ रहें साथ में। तो क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ते हैं। जबकि दो विशेष महिलाएँ एक ही समिति का सदस्य होने से इनकार करती हैं, तो उनको उनको आपको निकालना है उन केसेस को जिसमें दो महिलाएँ एक ही समिति का सदस्य होने से इनकार कर देती हैं कि हम एक समिति में नहीं रहेंगे, और एटलीस्ट कम से कम तीन पुरुष हैं और दो महिलाएँ हैं, ठीक, और अपने पास सात महिलाएँ हैं। तो बताइए इसको कैसे किया जाए, थोड़ा सा यहाँ पे अटक रहे हैं, बताइए कैसे करेंगे। देखिए कह अब हम वो केस निकाल रहे हैं जिसमें दो महिलाएँ शामिल रहेंगी, जिसमें वो जो दो विरोधाभास वाली महिलाएँ हैं वो शामिल रहें, ठीक है ना। तो उन समिति की संख्या जिनमें वे दो महिलाएँ शामिल रहें, तो भाई अगर वो दो महिलाएँ शामिल हैं तो सबसे पहले देखिए पुरुष टोटल कितने हैं अपने पास में, पुरुष टोटल अपने पास में दस हैं, और दस में से यदि हमें छः की कमेटी बनानी है पुरुष की, टोटल छः की कमेटी है, तो दस में से चार पुरुष सेलेक्ट कर लीजिए, दस में से चार पुरुष सेलेक्ट करिए हैं, और सिलेक्शन के लिए टू सी टू, क्योंकि दो महिलाएँ हैं विशेष और उनको हमने टू सी टू कर लिया। एक चीज़ ये हो गई, एक केस ये बन गया, वो दो महिलाएँ साथ में हैं। दूसरा क्या कहा था कि पुरुष कम से कम तीन हो, तो यदि मैं पुरुष को तीन करता हूं तो महिलाएँ हमारे पास टोटल कितनी है भाई अभी यहाँ पर हमारे पास में, तो यहाँ पर हमारे पास में टोटल जो महिलाओं की संख्या है, टोटल महिलाओं की संख्या है सात, और सात में से वे दो तो चुनी ही जानी है, तो टू सी टू तो चुनी ही जानी है, तीन और दो पाँच हो गए, ओके। और टोटल महिलाओं की संख्या सात थी, जिसमें से दो स्पेशल केस वाली हैं, बच गई कितनी, पाँच, तो पाँच में से एक अन्य महिला चुनी जा सकती है। और देखिए और कोई केस बन सकता है क्या? और कोई केस नहीं बन सकता है, क्योंकि पुरुष को हम तीन से कम नहीं कर सकते। तो आइए देखते हैं टेन सी फोर का मान कितना होगा, तो ten into nine into eight into सेवन, ये हो गया ten into nine into eight into seven और four into three into two into one, ये हो गई बात। और टू सी टू का मान तो होता है वन और टेन सी थ्री मतलब ten into nine into eight और सी थ्री यानी three into two into one into कितना हो गया? फाइव। तो काटा कुटी कर दीजिए इससे, थ्री तीन तीन बार जाएगा, दो से ये चार बार जाएगा, चार से चार कैंसिल हो गया, तो दस गुणे सात तिया इक्कीस और इक्कीस गुणे तीन यानी कि भैया दो सौ दस हो गया। प्लस यहाँ से काटिए, देखिए दो से चार बार चला जाएगा ये आठ और तीन से ये तीन बार चला जाएगा नौ, तो तीन चौके बारह और बारह पंचे साठ और साठ प्लस दस हो गया कि साठ गुणे दस बराबर हो गया छः सौ, तो कितना हो गया ये आठ सौ दस केस हो गए हैं जिसमें वे विशेष महिलाएँ शामिल हैं। तो हमें निकालना है वे केस जिसमें वो विशेष महिलाएँ शामिल ना किया जाए, तो आंसर इसमें आएगा हमारे पास जिसमें महिलाएँ शामिल ना हों, जिसमें महिलाएँ शामिल ना हो बराबर कुल केस। तो कुल केस आपने इसके पहले कितने निकाले थे? आठ हज़ार छः सौ दस, तो कुल केस हैं आठ हज़ार छः सौ दस और माइनस करना पड़ेगा आठ सौ दस, तो आठ हज़ार छः सौ दस में से आठ सौ दस माइनस कर दीजिए, जीरो जीरो, ओके, सोलह में से आठ गए आठ और ये बचेगा अठहत्तर सौ, तो आंसर हो जाएगा कुल अठहत्तर सौ समिति संभव हैं। इस प्रकार से अठहत्तर सौ समिति संभव है। चलिए सभी को समझ में आ गया, क्लियर है, आगे बढ़ने की इजाजत दीजिए। ओके, 28 क्वेश्चन डन। अब इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। देखिए 29 जो है द्विपद बंटन का क्वेश्चन है, बारंबारता वितरण द्विपद बंटन, बाइनोमियल बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन जिसको बोलते हैं, बर्नौली ट्रायल एक से ज़्यादा के लिए लगता है, ये वहाँ का क्वेश्चन समझ में आ रहा है। क्या कह रहा है, द्विपद प्रायिकता बंटन यानी बर्नौली बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में एक यादृच्छिक चार के माध्य चार और दो हैं। तो भैया आपको जो माध्य व प्रसरण दिया गया है, माध्य और प्रसरण, तो हमको जानकारी है कि जो माध्य होता है वो होता है एनपी, एनपी का मान कितना है चार और प्रसरण होता है एनपीक्यू, एनपीक्यू का मान कितना है दो, ठीक है ना। तो अब सबसे पहले P x equal to one मतलब प्रोबेबिलिटी निकालनी है एक्स इक्वल टू वन पे, तो probability x equal to one पे निकालनी है तो हमें क्यू इक्वल टू टू की जानकारी होनी चाहिए। तो N P Q equal to two है, तो एन पी क्यू में आप एन पी का डिवाइड कर दीजिए, तो देखिए ये है टू, ये है फोर, एन पी से एन पी कैंसिल हो गया, ये कितना आ गया वन अपॉइंट टू, मतलब पी का मान जो है क्यू का मान हमारे पास जो है वन बाई टू, और हम जानते हैं बर्नौली ट्रायल में पी प्लस क्यू बराबर एक होता है, तो पी बराबर one minus one by two हो जाएगा, तो पी का मान भी कितना आ गया वन बाई टू। अब क्या कह रहा है, पी x equal to one निकालना है भैया, मगर अपन को इसके लिए पहले n निकालना पड़ेगा। तो एन पी बराबर कितना दिया है, एन पी बराबर हमको दिया है चार, तो n बराबर एक एन, एन गुणे एक बटे दो, क्योंकि पी का मान एक बटे दो बराबर चार है, तो एन बराबर कितना आ गया आठ। चलिए सभी समस्याएं अंत हो जाएंगी। अब x equal to एक सफलता के लिए तो क्या हो जाएगा, एन सी आर पी की पावर are होता है और क्यू की पावर कितना होता है एन माइनस आर, ये होता है फॉर्मूला। तो एन सी आर, तो यहाँ पे एन का मान एक है और एट है, एट सी वन एक सफलता, पी यानी वन अपॉन टू की पावर वन और वन अपॉन टू की पावर कितना एट माइनस वन, तो ये कितना हो जाएगा देखिए एट सी वन का मतलब हो जाएगा एट और ये हो जाएगा वन अपॉन टू, आठ में से एक गए सात, बट ये मिल जाएगा तो हो जाएगा कितना टू की पावर आठ। अब देखिए हम आठ को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर थ्री, और ये हो जाएगा कितना वन अपॉन टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर फाइव, पाँच तीन आठ, दो से दो कैंसिल हो गए, तो वन अपॉन टू की पावर फाइव यानी कि बत्तीस, तो इसका सही आंसर होगा एक बटे बत्तीस। करेक्ट आंसर इसका नोट कर लीजिए, ए ऑप्शन है एक बटे बत्तीस। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। देखिए बारह व्यक्तियों के एक समूह से पांच व्यक्तियों की अध्यक्ष सहित गठन करना है। तो पहले तो भैया अध्यक्ष का चुनाव कर लीजिए। बारह व्यक्तियों का एक समूह है और आपको एक अध्यक्ष सहित गठन करना है, तो समितियों की संख्या, तो बहुत सिंपल सवाल है ये, तो बहुत आराम से हो जाएगा। टोटल बारह लोग हैं, एक अध्यक्ष सहित, मगर अध्यक्ष में आपको एक चीज ये देखना पड़ेगा कि क्या इसमें अध्यक्ष में भी पांच व्यक्तियों की एक अध्यक्ष सहित कमेटी गठन करनी है, मतलब पांच व्यक्तियों में एक अध्यक्ष ही रहेगा। हम्म तो सोचने की बात यह है कि अध्यक्ष कोई मनोनीत कर दिया जाएगा या अध्यक्ष को भी हमको सेलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मन को पहला देखते हुए चीज आ रहा है कि बारह सी पाँच, मतलब बारह में से पांच लोगों का सिलेक्शन करना है, तो बारह सी पाँच, ठीक, एक चीज। चलिए तो देखिए यहाँ पे ये काम जो है ये दो पार्ट में हो जाएगा। इसको कैसे करना है, दो पार्ट में। तो बारह सी पाँच जो आंसर है वो ये इस तरीके से नहीं होगा कि आप ऐसे कर दें, क्योंकि इसमें एक अध्यक्ष भी है, इतना इस तरीके से नहीं होगा, ये दो दूसरे तरीके से करना है उसको। चलिए उसको हम आपको एक्सप्लेन करते हैं वो कैसे होगा। तो सबसे पहले भाई देखिए अध्यक्ष का चुनाव कर लीजिए। तो अध्यक्ष तो पांच लोगों की कमेटी हमें सेलेक्ट करनी है जिसमें से एक अध्यक्ष होगा। भाई पांच लोगों की मीटिंग बनानी है तो उसमें से पहले एक अध्यक्ष होगा, तो बारह में से एक अध्यक्ष चुन लीजिए भैया। तो बारह सी वन हो गया क्या अध्यक्ष अपना एक। तो बारह में से एक आदमी कितने तरीके से सेलेक्ट कर सकते हो, बारह तरीके से। अब उनमें से कोई एक अध्यक्ष बन जाएगा। अब बचे कितने लोग, ग्यारह।
तो 11 में से आपको चार लोग सिलेक्ट करने हैं। तो पहला हो गया बारह सी वन, अब उसके बाद क्या हो जाएगा ग्यारह सी फोर, ठीक है ना। तो इसको सॉल्व, तो टोटल आंसर कितना होगा, आंसर होगा बारह सी वन गुणे ग्यारह सी फोर। अब इसको आप हल कर लीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा तीन हज़ार छः सौ, तीन हज़ार नौ सौ साठ is the correct answer, D बन जाएगा आपका इसका करेक्ट आंसर। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। कह रहा है कि टेन सी आर बराबर ten C R plus four, भाई ये तो वर्ल्ड का सबसे इजी सवाल है, बहुत सिंपल है। तो क्या हो जाएगा, देखिए R plus R plus four यानी टू आर प्लस फोर बराबर हो जाएगा दस, तो आर टू आर बराबर हो जाएगा दस में से चार गए छः, तो आर का मान कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। ये तो बहुत ईजी सवाल है। अगला क्वेश्चन देखिए, बत्तीसवां क्वेश्चन। एम पंक्ति एक पंक्ति में बैठे हुए हैं, एम एम व्यक्ति एक पंक्ति में बैठे हुए हैं, इसमें से दो का चुनाव यादृच्छिक रूप से किया जाना है। चयन किए गए व्यक्तियों के एक साथ नहीं होने की प्रायिकता है। दो चयन किए गए व्यक्तियों के एक साथ नहीं होने की प्रायिकता, बहुत बढ़िया। तो आप इसको ऐसे समझिए कि ये क्वेश्चन बहुत घुमाने वाला कंसेप्ट है। आप ऐसे समझिए कि कुछ पांच लोग ऐसे बैठे हुए हैं, एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पांच, ठीक है ना। तो पांच लोग ऐसे बैठे हुए हैं। अब इसमें कह रहा है कि पांच लोगों में से दो लोगों का चयन किया जाना है, पांच लोगों में से दो लोग का चयन किया जाना है, मगर शर्त यह है कि ये दो लोग जो होंगे चयन किए व्यक्तियों के एक साथ, मतलब ये ना हो कि इस तरीके से ये बैठे हों, ठीक है ना। चयन किए व्यक्तियों के एक साथ होने की प्रायिकता आपको ज्ञात करनी है, एक साथ ना आने की। तो देखिए कैसे कर सकते हैं इसको हम, इसको हम इस तरीके से कर सकते हैं कि पहले भाई आप जो है टोटल लोगों को ले लीजिए, है ना। तो क्या है कंसेप्ट यहाँ पे, हमको प्रायिकता निकालनी है, प्रायिकता की दो लोग एक साथ ना आए। कंसेप्ट क्या है, पी दो लोग एक साथ ना आए, आजू बाजू वाले दो लोग एक साथ ना आए। इक्वल टू कैसे करेंगे, वन माइनस प्रायिकता साथ आए, ये साथ आए, ठीक है ना। तो साथ वालों की प्रायिकता हम एक से माइनस कर देंगे, तो वन माइनस, अब देखिए पहले सबसे पहले देखिए कुल केस कितने लिख लेंगे, तो टोटल कितने लोग हैं यहाँ, पाँच हैं, तो पाँच में से दो लोग सेलेक्ट करते टू, तो फाइव सी टू होता, बट यहाँ पे एम लोग हैं, तो एम लोगों के लिए नीचे कितना आएगा भैया, नीचे आएगा एम सी टू, ओके, नीचे आएगा एम सी टू, ठीक है। अब इसके बाद हमको सॉल्व करना है कि वो देखो प्रायिकता में साथ आए वाला केस, प्रायिकता में कितना लेना है, साथ आए वाला केस, तो कितने लोग साथ में आएंगे, ऊपर हमको वो केस निकालना है कि कितने लोग साथ में आएंगे।
ठीक है ना, कितने लोग साथ में आएंगे वो हमको निकालना है। अगर यदि मैं इसको पाँच के फॉर्म में देखता, साथ में साथ में आने वाले केसेस, तो मैं इसको क्या करता, देखिए एक इसको मैं बंडल मान लेता, तो ये टोटल मेरे पास कितने काउंट होते, एक दो तीन चार। तो साथ में आने वाले केसेस के लिए मेरे पास कितने होते, ये मैं इसको लिखता साथ में आने वाले केसेस के लिए <clears throat> मैं साथ में आने वाले केसेस को कैसे लिखता, मतलब मुझे उन दो लोगों का चुनाव करना है जो लोग साथ में आए।